विडियो में आपका स्वागत है दोस्तो आज है 17 जुलाई 2019 और यह हमारी 197 भी ग्लास है 12 important questions आपके लिए लेकर आए हैं जो आपके exam और आपके knowledge की दरश्टी से बहुत important है इन questions को आप note कर लें क्योंकि ये आपके exam में पूछे जाते हैं साथी questions related important fact भी हम आपको बताते हैं तो वो भी आपको याद रखने हैं दोस्तो अगर आपको MPG के और current affairs related कोई भी problem जाए तो आप हमें comment box में बताए हम आपके answer जरूर करेंगे चलते हैं question number first हाली में किसने cricket world cup 2019 जीता है तो दोस्तो इसका सही option है England हाली में England ने cricket world cup 2019 जीत लिया है दोस्तो इंगलेंड ने final में न्यूजलेंड को सुपर ओवर में हरा कर यह world cup अपने नाम किया है दोस्तो आपको बता दें इंगलेंड ने पहली बार विशुक अप जीता है cricket विशुक अप इंगलेंड ने पहली बार जीता है दोस्तो आप बाताईए cricket world cup 2019 की तो आपको इसके बारे में कुछ important fact बता दें 30 मई 2019 से शुरू हुआ England और बेल्स में cricket world cup 14 जुलाई 2019 को समापत हुआ जिसमें England विजेता और New Zealand उप विजेता रहा है दोस्तो final match लॉट्स के ग्राउंड में 14 जुलाई 2019 को खेला गया है तो इतना आपको cricket world cup 2019 की बारे में याद रखना है चलते हैं next question हाली में कौन हिमाचल प्रदेश के नए राजजिपाल बने है तो दोस्तो इसका सही option है कल राज मिश्र हाली में कल राज मिश्र हिमाचल प्रदेश के नए राजजिपाल बने है दोस्तो आपको बता दें कल राज मिश्र पहले इनकी जगह आचारी दिवरत थे जो हिमाचल प्रदेश की राजपाल थे लिकिन अब हाली में कलराज मिस्र को हिमाचल प्रदेश का नया गवर्णर बनाया गया है दोस्तो आचारे दिवरत को गुजरात का राजपल निक्त किया गया है आपको बताने कलराज मिस्र पिछली सरकार में सूक्षम लगू और माध्यम उद्योग मंत्री थे दोस्तो कलराज मिस्र का जन्म 1 जुलाइग 1941 को उत्तर प्रदेश में हुआ था दोस्तो ये BJP पार्टी से जुड़े हुए है दोस्तो अब बात आईए हमाचल प्रदेश की तो आपको मैप में इसके बारी में बता दे मैप में ये जगह हमाचल प्रदेश को दरसाती है हमाचल प्रदेश की स्थापना 25 जन्मरी 1971 में की गई थी दोस्तो गवर्नर हाली में जो बने है उनका नाम है कलराज मिस्र मुक्य मंत्री है जैराम ठाकुर और राजधानी है शिमला तो इतना आपको हमाचल प्रदेश के बारी में याद रखना है दोस्तो कुछ और important fact बता दे हमाचल प्रदेश वर्फ से डखा हुआ है जिसके कारण इसे हमाचल प्रदेश कहा जाता है इसका छेत्फल 55,673 वर्ग किलो मीटर है दोस्तो हमाचल प्रदेश की अधिकारिक भासा हिंदी और संस्कृत है तो इतना आपको हिंदी और संस्कृत ये भासा हैं इतने इसके बारे में याद रखना है next question है हाली में किसे अमेरिकी किर्केट टीम का अंतरिम कोच बनाया गया है दोस्तो आपको बतादे टीम इंडिया की पूर्व बल्लेबाज किर्ण मोरे को अमेरिकी किर्केट टीम का अंतरिम कोच नियुक्त किया गया है मोरे ने 49 टेस्ट और 94 वंडे खेले हैं ये भारतिय चैन समीती के अध्यक्ष भी रहर चुके हैं दोस्तो इनके अलावा शुनील जोसी वॉलिंग और प्रिमिर आमरे तथा कीरन पॉवेल को वेटेंग के लिए सलाहकार बनाया गया है अमेरिकी किर्केट टीम में चलते हैं नेस्ट कॉशन विश्व बेंक समुई की MD बनी अंशुला कांत निमने में से किस बेंक की MD है तो दोस्तो इसका सही ओफ्षन है SBI SBI बेंक की MD है अंशुला कांत जो हाली में विश्व बेंक में MD बनी है दोस्तों आपको बता दे भारतिय बेंकर अंशुला कांथ को विशो बेंक समूही की मैनेजिंग डारेक्टर और चीफ फानेंसियल आफिसर निउप्ट किया गया है विशो बेंक समूह में यह फानेंसियल और रिस्क मैनेजमेंट की जिम्मिदारी समालेंगी यह बिशो बेंग के मुख्य कारिकारी अधिकारी के साथ काम करेंगी तो आपको इतना अंशुला कांत के बारे में याद रखना है चलते हैं नेस्ट क्वेशन पर हाली में कहां कजरी महुतसव का आयोजन किया गया है तो दोस्तो इसका सही option है सागर जिले में हाली में सागर जिले में कजरी महुतसव का आयोजन किया गया है दोस्तो इस option पर बुंदेली प्रिसंग के साथ बुंदेली नरत कलाएं भी आयोजन की जाएंगी अब बात आईये दोस्तो सागर की तो आपको कुछ important fact सागर की बारी में बता दे दोस्तो आपको बता दे पहला विश्विध्याले मध्यप्रिदीस का जिसे हम डॉक्टर हरीशिंग और विश्विध्याले की नाम से जानती है यह सागर जिले में ही इस्तिते दोस्तो पदमाकर समारो है स्टेनलेस स्टील कॉंपलेक्स सागर में ही इस्थे थे गड़ पहरापू प्राचीन सागर की नाम से जाना जाता है नौरदेही बननेजी वब्यारन भी सागर जिले में ही इस्थे थे प्रथम फॉरेंसिक लेब की स्थापना मध्यप्रदेश में सागर जिले में ही की गई थी दोस्तो एरन जो पुरातात्विक इस्थल है सागर में यहाँ पर सती का प्रथम लिखित साप्षिप राप्त हुआ था आपको एक और important fact बताएं दोस्तो आप चंद की गफाएं सागर जिले में ही इस्थे थे दोस्तो बीना में औरल रिफाइनरी बनाई गई है तो इतना आपको सागर जिले के बारे में याद रखना है देश की सभी प्रधान मंत्रियों के लिए कहां म्यूजियम बनाया जाएगा तो दोस्तो इसका सही option है दिल्ली देश के सभी प्रधान मंत्रियों के लिए दिल्ली में एक म्यूजियम बनाया जाएगा माच तक दिल्ली में देश के प्रधान मंत्रियों पर म्यूजियम तयार हो जाएगा CPWD तीन मूर्ति भवन कॉंपलेक्स में करीब 66 करो रुपे की लागत से बनाया जा रहा है यह म्यूजियम तो आपको याद रखना है सभी प्रधान मंत्रियों पर म्यूजियम दिल्ली में बनाया जाएगा हाली में कब विश्व यूबा कॉसल दिवस मनाया गया है तो दोस्तो इसका सही ओफ्षन है 14 जुलाई हाली में 14 जुलाई को विश्व युवा कॉसल दिवस मनाया गया है दोस्तो आपको सबसे पहले World Youth Skill Day की थीम बता दें तो इसकी थीम रही है साल Learning to Learn for Life and Work ये विश्व युवा कॉसल दिवस की थीम रही है दोस्तो अब बताते हैं आपको पहली बार अंतरास्तिय या विश्व युवा कॉसल दिवस कब शुरू किया गया था तो 2015 में यह 15 जुलाई को विश्व युवा कॉसल दिवस शुरू किया गया था दोस्तो इस दवस पर उद्दिश युवाओं को अधिक से अधिक कोशल विकास के प्रति जागरूप करना है ताकि वे वहतर अफशर की तलास कर रोजगार प्राप्त कर सके दोस्तो इतना आपको इस दवस की बारे में याद रखना है एक और दोस्तो फेक्ट आपको बता दें भारत ने 40 करोर से अधिक लोगों को 2022 दक अलग-अलग कौसल में प्रसिक्षित करने का लक्ष रखा है यह भारत में रखा गया है तो आपको इतना इस विश्व युवा कौसल दिबस के बारे में याद रखना है दोस्तो यहाँ पर आपजेक्ट में 15 जुलाई है माफ करना दोस्तो यहाँ पर 14 नहीं 15 जुलाई को विश्व युवा कौसल दिबस मनाया जाता है नमनमे से कौन सा मेला भांडेर दतिया में लगाया जाता है तो दोस्तो इसका सही option है राम लीला मेला राम लीला मेला भांडेर दतिया जले में लगाया जाता है दोस्तों स्क्रीन पर आपको कुछ और मेले दिख रहे होंगे उनके बारी में बता दें तो कलपेश्वर का मेला दोस्तों यह सारंगपुर राजगर में लगाया जाता है वाट घोगरा का मेला यह भैरो थान सिवनी में लगाया जाता है और वहीं हीरा भूम या मेला यह दोस्तों गुला गुला और गुला क्षेत्र में लगाया जाता है तो इन चारों मेलों की बारे में आपको याद रखना है और दोस्तों मुझे हाली में कमेंट आये हैं कि मेलों की ऊपर एक वीडियो बनाए तो आपको इस संडे आने वाले संडे में मेलों के ऊप उपर मध्यप्रदेश में जितने भी मेले हैं उनकी उपर एक वीडियो मिल जाएगा चलते हैं राजा भाईया पूछ वाले निम्नमे से किस कलामे निपूर थे तो दोस्तो इसका से यॉप्षन है सरूद बादन राजा भाईया पूछ वाले सरूद बादन कलामे निपूर थ दोस्तो आपको बता दें ये ग्वारियर से संबंद रखते थे और इनका जो जन्म हुआ था वह 1882 ECV में हुआ था दोस्तो आपको बता दें खयाल बादन में मद्धिप्रदेश से जो संबंद रखते थे उनकी नाम कौन-कौन से हैं तो सबसे पहला नाम आता है अली अकवरख का जो खयाल बादन में अपना मद्धिप्रदेश से इस्थान रखते थे या मद्धिप्रदेश से संबंद थे इसके बाद दोस्तों खयाल गयन में जो नाम आता है वह है शंकर राव पंडित और तीशा नाम है नारेड राव पंडित ये सभी दोस्तों खयाल गयन में मद्ध प्रदेश का संबंद रखते थे और इसके अलावा कुमार गंदर्व भी खयाल गयन में मद्ध प्रदेश से सं गया था तो दोस्तो इसका सई ओफ्षन है 1848 यानि 1848 में मालवा अकवार प्रिकाशत किया गया था दोस्तो इस अकवार की जो भाषा थी वह हिंदी थी और इसे इंदोर से प्रिकाशत किया गया था यह हिंदी का पहला समाचार पत्र था दोस्तो आपको बता दे 1840 यानि 1840 मे मत्यप्रदेश में एक भारत का पहला समाचार पत्र प्रिकाशित हुआ जो अकवार ग्वालियर की नाम से जाना जाता है और इसकी भासा उर्दू थी और इसका प्रिकाशा निस्थल ग्वालियर था तो इतना आपको इन दोनों की बारे में याद रखना है दोनों अकवारों की बारे में पहला अकवार था जो मत्यप्रदेश और भारत का वह था अकवार ग्वालियर और हिंदी का पहला जो अकवार था वह था मालवा अकवार जो इन दोन से प्रकाशित किया गया था नेश्ट दोस्तो नमनमे से कौन सा स्टेडियम रीवा में इस्थित है तो दोस्तो इसका से योफ्षन है ठाक और रणमत से हैं स्टेडियम रीवा जिले में इस्थित है दोस्तो इस्क्रीन पर आपको कुछ और स्टेडियम दिख रहे होंगे इनके बारे में भी आपको बता तो रूफ से स्टेडियम यह गबालियर में इस्थित है दोस्तो तात्या टोपे स्टेडियम यह भूपाल में इस्थित है जहां पर जर्मन ट्रेक सुविदावी मौझूद है दोस्तो अब है खेल प्रिशाल यहां पर दोस्तो प्रिशाल है अब है खेल प्रिशाल यह बूर्पृ्स्ट्स सबसे बड़ा स्टेटियम है अभाइखेल प्रिसाल माफ्यप्रदेश में बंब कितने रेलवे जौन इस्थे थे तो इसका इसके बाद है दूसरा पश्चिमी रेलवे जिसमें इंदौर, देवा, सीहौर, उज्जेन, रतलाम, मंदिसौर और नीमच जिले आते हैं इसके बाद दोस्तों तीसरा जोन है डक्षन पूर्वी मध्य रेलवे इसमें शाहडोल, छिनवाडा, बालाघाट, सिवनी, आदी जि है, तो इतना आपको इस रेलवे जोनों की बारे में याद रखना है, दोस्तों आप बात करते हैं प्रिवियस टे के क्वेशन की, तो दोस्तों कल का क्वेशन था, राज्य इस्तरिये सूपरतो फुटवल कप कहां खेला जा रहा है, जिसका सही उफ्षन था दोस्तों उबिरा के औस दिया पौदी लगाए जाएंगे, तो इसका आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में दें, हम आपके आंसर करेंगे, तो दोस्तों ये था हमारा आज का इस्पेसर वीडियो, करेंट अक्फेर से रेलेटेड, दोस्तों आप हमारे चैनल स्टर्ड उनिवर्स को ला आए और फॉर्म시면्दम स्टाउन्द स्टर्ड उनिवर्स को